जन्पत संभल की चंदोसी में सुतंता दिवस के अफसर पर एम वर्ल्ड स्कूल के बच्चों ने मानव श्रिंखला बना कर देश का जंडा बनाया पूरे देश में सतंता दिवस की धूम मची हुई है इस मौके पर हर कोई अपने देश के लिए कुछ न कुछ करने का जज़बा अपने दिल में रखता है इसी सोच के साथ एम वर्ल्ड स्कूल के प्रवन्धक अनुप मंगलम ने इस बार सतंता दिवस के अफसर पर कुछ नय करने के विशय में सोचा और अपने स्कूल के बच्चों के माध्यम से मानव श्रिंखला के द्वारा देश की स्चांती रंगा और जैहिन जै भारत की आकृती भी निर्मित करवाई जब भारत का नक्षा बच्चों ने बनाया है तो उन्हें कहीं न कहीं एक अखंड भारत की तस्वीर दिखाई दे रही है और बच्चों में देश के प्रती अपनी भावना जोड़ती है तो जो भारत का नक्षा बना के हमने यही एक संदेश दिया है अपने बच्चों को और उने यह समझाने की कोशिश की है, यह पूरा देश तुमारा है, तो मैं इसकी रक्षा करनी है, जैसे भारतिय सेने इस टेम सारे बॉर्डर समाल ला है, ऐसे ही आपको बॉर्डर पर खड़े होकर या देश के अंदर रहकर अपने देश की सुरक्षा करनी है, और के वर्ष मैंने बच्चों की राकी बन बाई थी, क्योंकि रक्षा बंदन का दिवस था, तो इस वर्ष मैं चाहता था कि कोई ना कोई चीज बने है, तो पंदर अगस्त का मोका था, तो मुझे लगा कि मुझे अपने भारत देश का नक्षा बनाना चाहिए, फिर मैंने इसका और अटो कैट में पूरा प्लानिंग की कि कैसे कैसे फिल्ड में बच्चे खड़े होंगे, कैसे उनका फिलमांकन होगा, और कैसे कम से कम बच्चों को असुबधा दिये, ये मैप बनाया जाए, तो जो भारत का मैप बच्चों ने बनाया है, उसकी उन्होंने एक बार भी प्रेक्टिस नहीं की है, सीधे मौके पर आये हैं और उन्होंने बनाया है, टोटल आदे घंटे में बच्चे भारत का मैप बना कर जै इंद और जै भारत लिखकर बापस अपनी क्लास में चले गए थे, और टोकेट पर बनाने के बाद हमने फील्ड में गुलमेक लगाई चा के माइंड में भी वही मैप रहता, जै हिंद और जै भारत के समय हमने थोड़ी सी प्रेक्टिस कराई थी, क्योंकि बच्चों के लिए जरूरी था, उन्हाने मुवमेंट करना था, बाकि जो इंडिया का मैप बना है, उसमें एक भी प्रेक्टिस हमारे बच्चों की नहीं ह ले मिए प्रेक्टिस